प्रणाम नमस्कार सभी दर्शकों को जो हमें देख रहे हैं आचकी हूँ मैं ममता तिवारी अपने प्रोग्राम मफाहों का सच लेकर हमेशा की सतरे मेरे साथ मौजूद है स्टूडियो में प्रियंकाराज जो आपको काफी सारी बातों के आज जानकारी देंगी और मेरा साथ देंगी तो आज हम जस मुद्दे पर बात करने वाले हैं वो यह है कि आप सभी जानते हैं बीते दिन पहले पवन सिंग का जनम दिन था उनके लिए बेहत खास दिन था लेकिन उस खास दिन में भी पवन सिंग को थोड़ा बहुत दुख जरूर पहुचा होगा क्योंकि यह हमें उनके फेस्बुक वाल से ही जाने का मौका मिला जब उन्होंने एक पोस्ट के जरीए यह डाला कि जो लोग मुझे गलत समझ रहे हैं या जो लोग ऐसा सोचते हैं कि मैं बीजेपी पार्टी में सिर्फ एक जरीए की तहत जुड़ा हुआ हूँ तो यह गल पावन सिंग को बहुत सार इनके जननदिन की बढ़ाया मिल रही तो इसी सिलसले में हम जब उनके फेस्बुक पे और इंसराग्राम पे जब हमने देखा तो एक पावन सिंग ने पोस्ट कर रखा था जिन में उन्होंने लिख रखा था पूरी कहानी उन्होंने बताई दर कौकता के स्टेशो खतम करने के बाद जब लखनों के लिए रवाना होने वाले थी तो इनकी फ्लाइट थी वह डिले हो गई उस बीच अपने किसी रिलेटिव कहां रुकना पड़ गया जिस वज़े से उनके जो और भी लोग हैं फैंस कह सकते हैं शायद उन्होंने क्या सो प्रचार करने गए हैं हालाकि ऐसा कुछ नहीं था पावन सिंग ने यही चीज़ जब उन्होंने पोस्ट किया तो उन्होंने यह चीज किलियर कि मैसिफ फ्लाइट डले होने की वज़े से वहां पे मुझे रुकना पड़ा और ऐसा कुछ भी नहीं है कि मैं किसी भाजपा पाटी के अगेंस कोई चुनाव में कोई और परचार कर रहा हूं और इसके साथ परवन सिंग ने यह चीज किलियर कर दी कि वह भाजपा पाटी के एक निस्ठावान कह सकते हैं निस्ठावान कारे करता है वह और उनने का है मैं वह पूरी विमानदारी से जब तक रहें के भाँ करेंट ए निस्ठावान था लगासी नला कि फुलाफी से जब में आपाले को चलिए मत रुआ और उन्सकलի म्हान में कूटिक ऑए झthest में आखले हैं तो अर रिभादी एक आपकर को अजब को दिखत। रिष्टा खतम कर दूँ यह कोई बात नहीं होती है काम अपनी जगे है आप भलाई कर रहे है वो अपनी जगे है लेकर रिष्टे को बीच मैंने हिलाना चाहिए मानी लिया कि अगर पावन सिंग लेट हो गए उनके घर रुख गए थोड़ी देर तो अगर कोई भी होता तो अगर पावन सिंग लेट हो रही है और कुछ नहीं सूझ रहा है तो उस वत उनका रुखना बनता था तो मुझे नहीं लगता बुख भी हुई मुझे बहुत बुरा भी लगा कि कल पावन सिंग बहुत बहुत इस्पेशल ड़ी था बहुत अच्छा दिन था उनके लिए औ अगर बहुत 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 है कि जिसने भी वह शहायद इस जाए होगा बस कही नगए कि हम पावन सिंग बहुत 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 है लिकिन उनने हमेशा अपको सब्हाला है अब मुझे अधी भी हो चुके इस बातों कि क्योंकि स्टारों के साथ ये दुख और सुख जोनी रहती है कभी उनके दर्शक उने काफी ऊपर चड़ा देते हैं तो वही कभी सारी आसी बाते है जिससे देमोटिवेट इंसान हो ही जाता है और ये तो सुख दुख लगा ही रहता है दूसरी चीज़ और रुख करे अगर तो ये देखने को मिला है कि अभी गोविना क अभी फिल्म लगा होजपूरी फिल्म उनकी हालवा मचा के गयल इस फिल्म का फिर्स लुक देखने को मिला है तब गोविना के बाते हैं उनके साथ काम कर रहे हैं तो ये शचक था कि तीनों सूपस्टर यानि कोई उनके साथ नजा आई गा लेकिन अभी तीनों स्टर ने कोई भी गोविना के साथ काम नहीं कर रहा है कोई नए अक्टर पदार्पन कर रहे हैं गोविना के साथ तो कल इस फिल्म का फॉस्ट लुक देखने को मिला हलवा मचा के गयल जिसमें भी फेस नजर नहीं आया है लेकिन आपको क्या लगता है कि इस स्टाइल में जो खड़ पर हीरो नहीं है बलकि सिर्फ उन पर एक फिल्म एक गाना शूट किया जाएगा जिसमें गोविना पारिसिपेट करेंगे लेकिन जो पोस्टर रिलीज किया गया है उस उसने इस चीज को तो कही ना कि पहले किलिया रोचुका था कि ठीक गोविना एक फिल्म कर ऐ दुआ कर करियर की शुरवाद की है लेकिन ये कहना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है कि वो पर्दे के पीछे कौन है गुविंदा भी हो सकते हैं और कह सकते हैं कि वो नए अच्छा अगर अगर बॉलिवुड की बात करें तो गुविंदा इक बहुत जाना वाना राम है उनकी फिल्म को खांट करता है तो उनकी फिल्म को इनकी नी सोचाथ है और काफी सारे लोगोगो के आदर्श भी है गविंदा काफी सारे अक्तर्स के अदर्श वादी मारे राते है तो वहीं अब ये सुननि में रहा है कि जहां बॉड़ ये बादिवर्ड का ना नामी दामी अडि़ामी ए जब इस पिल्म एक देख जवाट जब लिगा हुआ को फिल्म और था विज़ को भीफ, को बहुच पया दियालो है? ममतर मैँ आपने विल्कुल सही कहा, गविंदा ऑई पुल कि बहुती एक बहुती अच्छा चे अर बहुती फेमस कलाकार एक्टर है लेकिन जब भोछपुरी इंडस्टी की बात आती है तो भाया ये तीनों स्टार कही न किसी को पीछे सकते है और जैसा कि आपने कहा कि इन तीनों की फिल्म मालनीजीक बार रिली जोतिया सदली गोविंदा की वी फिल्म आती है तो मेरा ये मानना है ये मेरा प्रसनल व्यू है जब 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 अए तीनों बाजी मालनीजे करिए तो में देंगा आता कि एनजूरी की वाज거야 सब्सक्राफनाओर्रbers स,"đ सूल्दा जब जब चाटिांज ह ту Åूरी कामेड़ी वीं लेग चुकिल हुघ कुछिझ लियूद जब की बाजी स्टारी किसे इन जप और आगे ये सुटे में आया है अभी देखने को मिला है कि लोहा पहलवान की एक गानी की शूटिंग पवन सिंग ने की है पाइस पंडित के साथ कहा रहा है कि बहुत रोमंटिक सोग है और दोनों की केमिस्ट्री भी काफी उभर कर आई है तो आपको क्या लगता है कि पाइस पाइस पंडित इसी फिल्म से एंट्री कर रही है तो पाइस पंडित इसी फिल्म से एंट्री कर रही है तो पाइस पंडित इसी फिल्म से एंट्री कर रही है तो पाइस पंडित इसी फिल्म से एंट्री कर रही है है तो पाइस पंडित इसी फिल्म लोगों को कितनी पसंद और शुछ सेट्पलि पाहलों का भात करें। उसकी खेर चर्चा बहुत पहले चर्चा में भाइल लाई तो कितना नाम हो चुका होगा। यहां इसे लेकर यह कहा जा रहा है कि पाइस पंडित कही नहीं गोविन माफि चाहूंगे पावन सिंह को यह तो बहुत अच्छी लगी रही है लेकिन कल जिस तरीकी का वीडियो वायल हुआ है वो रोमेंटिक सॉंग और रोमेंटिक उनके मुमेंट उनके जोड़ी बहुत है अज शहल Bye Se 지난 Video से अच्छी नही कहा जिए नहीं जाय है कि और अध्षू नहीं यहां हिक्रम अवाझस अच्छी लगारा हुआ है पत्षा वामाएस फेसे से क्योंक्तिक घुण्हां क्टिक्त उरम नहीं जातो आएक्तिका फर भाणी को तो अघुषास अच्छी आएची छी वहाँ प्रोमेंटिक गाना यह शूट हो रहा था और इसे देखकर यह कहना बहुत एजली होगा कि इन दोनों की जोड़ी केमिस्टी बहुत अच्छी होने वाली है और अब देखने वाली बात यह होगी कि दर्शकों को इनकी जोड़ी पसंद आती है अब एक तरफ है जी होगा है जाती है लिए रहार है सेकंड कि साट्यूल की शूटिण होने में काफी समय लग जाता है तो इसदरान में पहले से फिल्मे पता लग जाती है इस दोरान में मैं ता धरिष्यक जशा तो से माइं बड़ बड़ाम बता दिया हुझा हो ज़े तक फिल्म र रिलीस अब लोगा पहल्वान को ले लिजिए जब फर्स सेड़ूल इसका खतम अब दर्शक इंतिजार कर रहे हैं कि अब पावन सिंग देशी लूप में दिखेंगे अब पावन सिंग देशी लूप में दिखेंगे अब बताएं एक डेड़ साल भोष्पुरी फिल्म को खीचा जा खीचना भी कही न कहीं उस फिल्म को थोड़ा उसकी केमिस्ट्री को कह सकते इसकी स्टोरी को कहते हैं कहीं न कहीं बोरिंग कर देता तो ये चीजे हर चीज हीरो के हाथ में नहीं होता ठीक है तो ये थी आज की हमारी कुछ ताजा खबरी अगली बार फिर मिलेंगे हम ऐसे खबरों के साथ और तमाम जानकारियों के साथ लिकित अपता के लिए आपको हमें देना होगा इजाज़त नवश्कार